Hi guys, I hope you all are doing very well. Guys, in this video, we will be covering the fourth chapter that is investment appraisal of ACCA F9. और ये जो चैप्टर है गाइस, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इसमें क्वेश्चंस जो है वो थोड़े से एडवांस लेवल के हैं जो हमने थर्ड चैप्टर में पढ़े हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल है। जब तुम्हें चैप्टर पढ़ोगे, जब मैं तुम्हें क्वेश्चंस कराऊंगा स्प्रेडशीट में, तुम्हें पता चलेगा कितने प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं और स्प्रेडशीट्स की हेल्प से हम ये चैप्टर कितनी जल्दी कवर कर लेंगे और इसके क्वेश्चंस कितनी ईजिली कर पाएंगे। तो गाइस, सबसे पहले मैं तुम्हें बताता हूँ ये चैप्टर में हमें नई चीज़ क्या देखने को मिलेगी। इस चैप्टर में जो प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा था नेट प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है, और डिस्काउंटिंग रेट या कॉस्ट ऑफ कैपिटल, सब कुछ वही है, लेकिन यहाँ थोड़ा सा एडवांस लेवल लेके चलता है। अब एडवांस लेवल क्या है देखो, सबसे पहली जो हमारी टर्म आती है यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है दैट इज इन्फ्लेशन। अब इन्फ्लेशन क्या होती है guys? Inflation means increasing the increasing price of commodity, or we call it increasing price of commodity, or we, we can say reducing the value of rupee, reducing the value of rupee, कि रुपी या डॉलर वैल्यू ऑफ करेंसी, कि अगर इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा होगी तो करेंसी की वैल्यू कम हो जाएगी। कैसे? लेट से आज की डेट में एक चॉकलेट, मैं हमेशा चॉकलेट का एग्जांपल लेता हूँ बिकॉज मैं खाता हूँ, तो जैसे कि चॉकलेट डीएम मतलब डेयरी मिल्क की चॉकलेट आज की डेट में लेट से एटी एटी रुपीज़ का इंडियन करेंसी में एटी रुपीज़ में आज की डेट के हमें मिलती है क्रैकल, ठीक है। क्रैकल सुन के सबके मुंह में पानी आ गया होगा, ऑफ कोर्स बड़ी अच्छी चॉकलेट है, ठीक है। तो चॉकलेट डेयरी मिल्क एटी रुपीज़ की आज की डेट में मिलती है। अगर मैं बोलूँ after two years, after two years, after two years ये एटी की जगह ये हो जाएगी अप्रॉक्सीमेट वन ट्वेंटी या वन थर्टी की, क्योंकि इन्फ्लेशन हर साल बढ़ती है, रेट बढ़ती है। पहले चॉकलेट कहाँ थर्टी की आती थी, फिर फोर्टी, फिर सिक्सटी, फिर एटी, तो एक्सपेक्टेड है वन ट्वेंटी। दैट मीन्स अगर मैं आज की डेट में सौ रुपये लेके जाऊँ, आज की डेट में सौ रुपये लेके जाऊँ तो मुझे ये चॉकलेट मिल जाएगी उतनी क्वांटिटी। लेकिन अगर मैं दो साल बाद सौ रुपये लेके मार्केट में जाऊंगा तो मुझे चॉकलेट नहीं मिलेगी, बिकॉज चॉकलेट हो गई है महंगी। दैट मीन्स रुपी की वैल्यू कम हो रही है। दिस इज कॉल्ड इन्फ्लेशन, ठीक है। अब इन्फ्लेशन का इस चैप्टर में या हमारे डिस्काउंटिंग कैश फ्लो में क्या रोल है, ये ध्यान से सुनना गाइस। देखो, अब मैं तुम्हें बोलता हूँ, लेट से मैंने बैंक में या कहीं पे मैं किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करा टेन थाउजेंड और यहाँ से मुझे रिटर्न आया एट परसेंट। कितना आया रिटर्न? या टेन परसेंट रिटर्न आया लेट से, कि हर साल वो मुझे टेन परसेंट रिटर्न दे रहा है। तो मैं इसको भी सिंपल, अ, अ, इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट कर रहा हूँ, मैं इसको, अ, कंपाउंड के हिसाब से नहीं कर रहा, जस्ट समझाने के लिए। तो मुझे अगले साल one thousand, one thousand, one thousand ऐसे अमाउंट आएगा। तो मैं ये क्या सोच के बैठा हूँ कि ये टेन थाउजेंड, वन थाउजेंड मुझे आ रहा है, that is like my income या इट्स माई इनफ्लो।
कि ये तो मेरा इनफ्लो हो गया, तो मेरे को पैसे आ रहे हैं, इट इज़ गुड, है ना। लेकिन क्या तुम इसमें पैसा इन्वेस्ट करना चाहोगे? तो हम अगर प्रीवियस चैप्टर में जाते तो हम बोलते हैं यार कोई दिक्कत नहीं, ten percent rate of return मिल रहा है, अगर और सारे बिजनेसेस से हमें nine percent, eight percent, ten percent मिल रहा है तो टेन परसेंट इज हायर, तो हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, नॉर्मली हम यही बोलेंगे। लेकिन अगर मैं तुम्हें एक बात बोलूं कि हर साल, हर साल इन्फ्लेशन भी टेन परसेंट से बढ़ती है, हर साल इन्फ्लेशन भी टेन परसेंट से बढ़ती है, तो जो चीज़ पहले दस हज़ार की थी वो अब हो जाएगी ग्यारह हज़ार की। फिर उसके बाद जैसे हम, अ, कंपाउंडिंग करके चलते हैं तो इन्फ्लेशन भी लेट से हर साल टेन परसेंट बढ़ रही है, तो टेन परसेंट ऑफ टेन थाउजेंड इतना, फिर टेन परसेंट ऑफ इसका इतना, सो दिस इज़ हमारा eleven thousand into ten percent, this is eleven hundred, फिर टेन परसेंट ऑफ इसका। अब इन्फ्लेशन ऐसे ऐसे बढ़ती जा रही है, ठीक है, इन्फ्लेशन ऐसे बढ़ती जा रही है। अब अगर इन्फ्लेशन बढ़ रही है, सोचो इन्फ्लेशन भी हर साल वन थाउजेंड से, जैसे मैं सिंपल इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बोलूँ अगर कि इन्फ्लेशन भी हर साल वन थाउजेंड से बढ़ रही है, मुझे रिटर्न ये दे रहा है वन थाउजेंड, इन्फ्लेशन भी उतने से बढ़ गई, तो नेट जो मेरे पास वैल्यू आई है, एक सेकंड गाइस, नेट जो मेरे पास वैल्यू आई है वो तो जीरो आई है। नेट जो मेरे पास वैल्यू आई है गाइस वो तो जीरो आई है ना, क्यों? वन थाउजेंड मुझे मिले और हर चीज़ के रेट वन थाउजेंड से ही बढ़ गए, तो मुझे तो कुछ भी नहीं मिला। जितने पैसे मैंने कमाए उतनी तो इन्फ्लेशन ही है, तो मैं तो इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करूंगा ही नहीं, क्योंकि अगर मैंने इन्वेस्ट करा तो टेक्निकली तो I am not getting anything. अगर कोई चीज़ आज की डेट में वन थाउजेंड की है, मैंने कहीं पे पैसे इन्वेस्ट करे, अगले साल ये होगी वन वन जीरो, मैं बड़ा खुश हो गया कि मेरे को हंड्रेड रुपीज़ मिल गए। लेकिन अगर आज की डेट में कोई चीज़ सोचो वन थाउजेंड की मिलती है और एक साल बाद वो चीज़ बारह सौ रुपये की मिलेगी, तो देखा जाए तो तुमने तो नुकसान कर लिया अपना, तुम्हारी इन्वेस्टमेंट बेकार रही है। तुमने वन थाउजेंड इन्वेस्ट करे, ठीक है, तुम्हें उसने दिया इलेवन हंड्रेड। आज कोई चीज़ वन थाउजेंड की मार्केट में आ जाती है, ठीक है, अगले साल वो चीज़ होगी ट्वेल्व हंड्रेड की, सो दैट मीन्स तुम्हारा तो नुकसान हो गया यहाँ पे, तुम इस पैसे से वो चीज़ ले नहीं सकते जो आज ले सकते हो, है ना। तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट क्यों है गाइस कि जब भी हम किसी प्रोजेक्ट में पैसे इन्वेस्ट करते हैं, whenever we invest money in any project, हम प्रोजेक्ट के जो रिटर्न होता है हमारा रियल रेट, रियल रेट मतलब जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर इन्फ्लेशन ना हो, जैसे मैंने बताया था कि हर साल हमें टेन परसेंट रिटर्न मिल रहा है, तो एक्सपेक्टेड जो रिटर्न हमारा होता है, expected return without inflation, without inflation इसमें हम इन्फ्लेशन भी ऐड करेंगे। मैं बोलूँगा कि भाई अगर इन्फ्लेशन टेन परसेंट से बढ़ रही है, इन्फ्लेशन टेन परसेंट से बढ़ रही है, मैंने वन थाउजेंड रुपीज़ लगाए हैं, तो अगले साल मुझे एक तो ग्यारह सौ, इन्फ्लेशन क्या जो आज हज़ार है वो एक साल बाद ग्यारह सौ हो जाएगी। जो आज चीज़ हज़ार की है, हज़ार रुपये की वर्थ जो चीज़ आज हज़ार की है वो चीज़ अगले साल ग्यारह सौ की हो जाएगी। तो मुझे तो ग्यारह सौ प्लस हंड्रेड, तो मुझे टोटल जो रिटर्न चाहिए वो चाहिए ट्वेल्व हंड्रेड के। इस हज़ार के मुझे ट्वेल्व हंड्रेड मिलेंगे तभी मैं फ़ायदे में रहूँगा। क्यों? क्योंकि एक हज़ार है, टेन परसेंट इन्फ्लेशन रेट है, तो हर चीज़ वैसी महंगी हो जाएगी। जो चीज़ हज़ार में मिलती है वो इलेवन हंड्रेड में मिलेगी, तो अल्टीमेटली इलेवन हंड्रेड की चीज़ है। मैंने अगर इस पे हंड्रेड रुपीज़ और नहीं कमाए तो इन्वेस्टमेंट का तो फ़ायदा ही कुछ नहीं हुआ, मेरा तो नुकसान हो गया उल्टा, है ना। इससे बेटर तो थाउजेंड रुपीज़ का मैं सामान ही खरीद के रख लेता, ऑब्वियसली बात है ना। तो दिस इज कॉल्ड इन्फ्लेशन। अब इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले तो इसमें तीन चीज़ें आती हैं गाइस। अब यहाँ पे हमारा आता है थोड़ा सा प्रैक्टिकल पार्ट, फॉर्मूलाज पार्ट। तो एक हमारा होता है I, I is money rate. Money rate means it includes inflation, it includes inflation, या इसको हम सिंपल बोलते हैं हमारे रिटर्न, रिटर्न और इंटरेस्ट। अगर क्वेश्चन में बोला हुआ है कि इतना इंटरेस्ट हम कमा रहे हैं, अगर हमें क्वेश्चन में बोला हुआ इतना इंटरेस्ट हम कमा रहे हैं, इतना हमारा रिटर्न है, that means this includes inflation. Then आता है हमारा real rate. Real rate is वो रेट जो हम चाहते हैं कि हमें टेन परसेंट रिटर्न मिले, which does not include inflation, और इसमें हमें इन्फ्लेशन को ऐड करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि अगर ये टेन परसेंट है, ये फाइव परसेंट है, तो हम इसको फिफ्टीन परसेंट कर देंगे, नहीं, ऐसा नहीं होगा। इसकी कैलकुलेशन अलग होती है। इसका फॉर्मूला होता है one plus I, that means money rate, one plus I, one plus interest rate या मनी रेट, जो बेसिकली हमारा प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर होता है, वो हम यहाँ से यूज़ करते हैं। One plus I is equal to one plus R, that means real rate जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, bracket close into one plus H. तो one plus I which is called money rate is equal to one plus R, जो रियल रेट हम कह रहे हैं without inflation, multiplied by one plus inflation. ये हो जाएगा हमारा फॉर्मूला, या one plus H, sorry inflation को इन्होंने एच बोला हुआ है, वन प्लस एच, ये फॉर्मूला याद रखना, ठीक है गाइस। अब ये फॉर्मूले से हमारा आंसर कैसे आया है, देखो इन्होंने ये चीज़ तुम पढ़ लेना, तुम्हें समझ आ जाएगी, मैंने ऑलरेडी तुम्हें एक्सप्लेन कर दिया है। सीधा क्वेश्चन करते हैं, उससे हमें अच्छे समझ आएगा। अब देखो question is one thousand invested in account that pays ten percent interest per annum, that means ये है आई। ध्यान से ये क्या है आई, मैंने बताया था अगर हमें लिखा हो कि इंटरेस्ट इतना मिल रहा है तो this is I. Inflation is currently seven percent per annum, what is the real rate of return, हमें रियल रेट निकालना है। तो वन प्लस आई हमें दिया हुआ है इज इक्वल टू फॉर्मूला था वन प्लस आर यानी real rate into one plus H, ठीक है। अब देखो गाइस यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, वो सॉरी वहाँ से हट गया, वो मुझे एक्चुअली यहाँ पे एक्सेल में करना था ये। तो वन प्लस आई, हमें आई दिया हुआ है इतना, हमें इन्फ्लेशन दी हुई है इतनी, हमें निकालना है रिटर्न आर। तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा यहाँ पे, one plus zero point one zero, one plus zero point one zero is equal to one plus R into one plus zero point zero seven, यही होगा। One plus zero point one zero यानी one plus I is equal to one plus R into one plus H, H है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। तो हमारा one plus R, one plus R क्या हो जाएगा, it's going to be one plus zero point one zero divided by one plus zero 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 seven, यही होगा। One plus zero point one zero divide by one plus point zero seven. तो कैलकुलेटर में अगर मैं करता हूँ one point one zero divided by one point zero seven, ये आ रहा है मेरा वन पॉइंट ज़ीरो टू एट, ये आ रहा है मेरा वन पॉइंट ज़ीरो टू एट। तो one point zero two eight zero, one plus R, one plus R is equal to one point zero two eight zero, तो R is equal to one point zero two eight zero minus one, so R हमारा आ गया zero point two eight zero, zero point zero two eight zero और we can say two point eight percent. जब इसको मैंने इंटू हंड्रेड करा, दैट मीन्स टू पॉइंट एट परसेंट ये है मेरा रियल रेट ऑफ रिटर्न। कि मैंने सोचा था मुझे टोटल इतना अमाउंट आ रहा है, इन्फ्लेशन सेवन परसेंट से बढ़ रही है, तो मेरे को जो रियल बेनिफिट हो रहा है वो इतने का बेनिफिट हो रहा है, रियल में जो मेरे को बेनिफिट हो रहा है वो इतने का हो रहा है, ना कि टेन का हो रहा है, क्योंकि टेन में से सेवन की तो इन्फ्लेशन ही है। ठीक है गाइस, सिंपल था। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन हम करेंगे स्प्रेडशीट में, ताकि स्प्रेडशीट में कैसे करते हैं, सीधा सीधा आंसर निकालते हैं, वो देखते हैं। हमें दिया हुआ है if the real rate of interest is eight, हमें आर दिया हुआ है, इन्फ्लेशन दी हुई है, what should be the money rate. तो आई थिंक स्प्रेडशीट में टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं, कैलकुलेटर पे सीधा one plus zero point zero eight, one plus zero point zero eight into one plus zero point zero five, देखते क्या आंसर आ रहा है। One point zero eight into one point zero five, ये आ रहा है वन पॉइंट वन थ्री फोर। तो ये आ रहा है मेरा one point one three four, minus में कर दूंगा वन, क्योंकि one plus I is equal to this, तो आई में से जो ये वन है वो मैंने माइनस कर दिया, तो पॉइंट वन थ्री फोर और थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट ये आ गया मेरा आई, दैट इज़ जो मेरे को एक्चुअल इंटरेस्ट मिलेगा, मनी रेट ऑफ इंटरेस्ट है जो मुझे हर साल टोटल मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि इतना मुझे मिलेगा, रियल रेट इतना होगा जिसमें, और इन्फ्लेशन को कवर, इन्फ्लेशन भी कवर हो जाएगी और जो मैंने एक्सपेक्ट किया था उतना भी हो जाएगा, तो टोटल मुझे इतना रिटर्न उस प्रोजेक्ट से चाहिए।
ठीक है गाइस, सिंपल था। अब बढ़ते हैं आगे। अब आता है impact of inflation on cash flow. अब इन्फ्लेशन ऑन कैश फ्लो में क्या फ़र्क पड़ेगा, तो ये जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो मैं वहाँ से बहुत अच्छे समझ आएगा, लेकिन मैं तुम्हारे को जो टर्म्स इंपॉर्टेंट है मैं तुम्हें वो बताता हूँ। देखो, अगर हमें लिखा हुआ है where the cash flow have not been increased for expected inflation, कि जो कैश फ्लो हमें क्वेश्चन में गिवन है अगर उसमें इन्फ्लेशन का अमाउंट नहीं इंक्लूड किया हुआ, किया हुआ हुआ sorry, they will be described as current price और today's price. So current price और टुडेज प्राइस का मतलब क्या होता है कि आज जो हमें ट्वेंटी थाउजेंड आएँगे, दो साल बाद इन्फ्लेट होंगे कितने होंगे, तो हमें उसमें इन्फ्लेशन को ऐड करना पड़ेगा। और याद रखना, इन्फ्लेशन जो चलती है, इन्फ्लेशन जो चलती है वो हमेशा कंपाउंडेड होके चलती है। इन्फ्लेशन हमेशा कंपाउंडेड होती है, ठीक है। कंपाउंडेड मतलब जैसे मैंने बताया था हंड्रेड है प्लस इसमें टेन परसेंट तो वन वन जीरो, फिर इसका टेन परसेंट ऐड करेंगे तो वन टू वन, ऐसे इन्फ्लेशन चलती है, ठीक है। तो अगर हमें जो कैश फ्लो है जिसमें इन्फ्लेशन नहीं बताई हुई तो it will be called as current price और टुडेज प्राइस। लेट्स से मुझे अगर क्वेश्चन में बोला गया है कि करंट प्राइस जो हमें अगले first second third fourth year में आने हैं, हमें हर साल ट्वेंटी थाउजेंड आने हैं। लेट्स से मुझे हर साल ट्वेंटी थाउजेंड आने हैं। अभी ट्वेंटी थाउजेंड जो मुझे आने हैं इसमें लिखा हुआ है दीज आर करंट प्राइसेस, कि आज मुझे लग रहा है कि मुझे हर साल ट्वेंटी थाउजेंड आएँगे, मतलब इसमें मैंने इन्फ्लेशन को ऐड नहीं करा। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूंगा इन्फ्लेशन, तो जैसे वन पॉइंट वन जीरो से multiply, then plus one, sorry twenty thousand into one point one zero inflation add कर ली, फिर twenty thousand into one point one zero into two, क्योंकि दो साल की इन्फ्लेशन है, into one point one zero into three into one point one zero into four. तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, देखो लॉजिक, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, <coughs> मैं वैल्यूज को करूंगा इन्फ्लेट। इन्फ्लेट करके जो फिगर आएगी उसके बाद मैं उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालूंगा। पहले तो मैं चीज़ों को करूंगा इन्फ्लेट, इन्फ्लेट करने के बाद then I will calculate the present value और देखूंगा कि मेरे को अमाउंट कितना आ रहा है, कि वो प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, ठीक है। और दूसरा, where cash flows have been increased, क्या लिखा हुआ है, where cash flow have been increased to take account of expected inflation, कि अगर कैश फ्लो जो हमें आगे का बताया हुआ था उसमें इन्फ्लेशन इंक्लूड करी हुई है, it will be called as money cash flow और नॉमिनल कैश फ्लो। मतलब अगर ये हमें दिया हुआ है तो हमें इन्फ्लेशन का इफेक्ट नहीं दिखाना। तुम इसमें बुक में तुम लिख सकते हो कि यहाँ पे हमें इन्फ्लेशन करनी पड़ेगी। यहाँ पे इन्फ्लेशन करने की जरूरत नहीं है, this is already inflated amount, ठीक है। और दूसरा, you can assume that cash flow you are given in the exam are the money cash flow unless told otherwise. अगर क्वेश्चन में तुम्हें स्पेसिफिकली नहीं बोला हुआ तो हम हमेशा उसको मनी कैश फ्लो मानेंगे। मनी कैश फ्लो मतलब कि उसमें इन्फ्लेशन हमें ऐड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब देखो गाइस, इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, पहले वो एग्जाम्पल करते हैं। वो एग्जाम्पल क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इन्होंने तुम्हें एग्जाम की थोड़ी सी लैंग्वेज बताई हुई है कि हमें एग्जाम की लैंग्वेज देख के भी इन्फ्लेशन करनी पड़ सकती है और लैंग्वेज अलग-अलग से हमारा इन्फ्लेशन भी चेंज हो सकती है। देखो इन्होंने पहले एग्जाम्पल दिया हुआ है, for example if the question tells you that sales for next three years are hundred, कि हमें हर, अ, तीन सालों में हंड्रेड हंड्रेड डॉलर्स आएंगे इन करंट टर्म्स, मतलब ये हमें करंट वैल्यू दी हुई है, मतलब this does not include inflation but are expected to inflate by ten percent, के टेन परसेंट से उसकी इन्फ्लेशन होगी। तो आज की डेट में हमें लग रहा है कि अगले तीन सालों तक हमें हंड्रेड हंड्रेड आएंगे, तो हम क्या करेंगे, ईयर वन में हमें कितना होगा, आज की डेट में हमें लग रहा है हंड्रेड आएंगे, तो एक साल बाद जब होगा तो हंड्रेड प्लस टेन परसेंट, तो hundred plus ten percent inflation one one zero, then one one zero plus ten percent वो हो जाएगा वन ट्वेंटी वन, फिर one twenty one plus ten percent वो हो जाएगा वन थर्टी थ्री। इस तरह से हमें इन्फ्लेट करके वैल्यूज़ दिखानी पड़ेंगी कि जो, हाँ, जो ये जो वैल्यू है इसमें इन्फ्लेशन करके it will be one thirty three. और दूसरा तरीका इसका क्या हो सकता है, अब यहाँ तो मैंने चलो तुम्हें अलग चीज़ बताई है, अगर ये लाइन ना लिखी होती, लेट से ये नहीं लिखा हुआ, हंड्रेड हंड्रेड हंड्रेड, तीनों में हंड्रेड आ रहे हैं, तो ये हम करेंगे into one point one zero, इसको हम करेंगे one point one zero into two, इसको करेंगे one point one zero into three, वो हमारी फिगर ये आई है। तो one one zero, one twenty one, one three three point one zero, इस तरह से हमारा आंसर आया, याद रखना, ठीक है। अगला एग्जाम्पल दिया हुआ है, for example if the question says sales will be hundred in the first year, कि पहले साल हमारी सेल्स हंड्रेड होगी, but are, but they are going to inflate by ten percent in next two years, आगे जाके इन्फ्लेशन होगी, तो पहले साल है हंड्रेड, देन जो नेक्स्ट ईयर आएगी उसको करेंगे into one point one zero and into one point one zero square, वो हम करेंगे फॉर नेक्स्ट टू ईयर्स के लिए। तो जो भी हमारी फिगर है हंड्रेड, इस तरह से हम इन्फ्लेशन दिखाएंगे, ठीक है। तुम सोच रहे हो सर प्रैक्टिकल कब स्टार्ट होगा, इतना टाइम हो गया, कोई बात नहीं, बस एक छोटी सी चीज़ और है, वो करके फिर हम सीधा सीधा प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे, जहाँ से तुम्हारे सारे डाउट सब कुछ अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब देखो, the impact of inflation can be dealt with two different ways. हम दो डिफरेंट वेज से इन्फ्लेशन का इफेक्ट देख सकते हैं। पहला है हमारा मेथड रियल मेथड। एक तो होता है कि हम रियल मेथड को लेके चले, एक होता है हम मनी मेथड या नॉमिनल मेथड को लेके चलें तो रियल मेथड से आंसर कैसे निकलेगा? देखो, एक होता है real rate of return, let say ये है हमारा फाइव परसेंट, ठीक है, और एक होता है money rate of return, let say ये हमारा है इलेवन परसेंट, क्योंकि इसमें inflation let say four point nine percent inflation है, तो दिस एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, या चलो इसका मैं प्रैक्टिकल बता ही देता हूँ तुम्हें। अगर मुझे इसका इन्फ्लेशन निकालनी है तो one plus I is equal to one plus R into one plus H, यही होगा। तो वन प्लस आई, आई हमें दिया हुआ इलेवन परसेंट, तो one point one one is equal to one plus R, R हमें दिया हुआ है फाइव परसेंट, तो वन पॉइंट ज़ीरो फाइव और ये हो जाएगा वन प्लस एच। तो one point one one divide by one point zero five, one point one one divided by one point zero five, ये आता है मेरा one point zero five seven one minus one, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव सेवन और फाइव पॉइंट सेवन परसेंट, ये आ गई मेरी इन्फ्लेशन। तो इन्फ्लेशन कितनी होगी, फाइव पॉइंट सेवन परसेंट। तो गाइस अब ध्यान से देखना, यहाँ पे मेरे पास दो चीज़ें हैं, ये है इन्फ्लेशन। तो या तो मैं रियल मेथड को यूज़ करके अपना नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालूं, कैसे? रियल मेथड वाला परसेंटेज से मैं प्रेजेंट वैल्यू निकालूं और इसमें इन्फ्लेशन नहीं करूं। यहाँ पे मैं यहाँ लिख देता हूँ इन्फ्लेशन नहीं करनी। क्यों? क्योंकि जो मेरा रियल मेथड है वो है मुझे एग्जैक्ट रिटर्न कितना आएगा, इन्फ्लेशन लगाने के बाद वैल्यू इतनी आएगी। तो मुझे अगर अपना एनपीवी निकालना है प्रोजेक्ट का तो दो मेथड हैं। एक तो क्या है रियल मेथड, इसमें मुझे कैश फ्लो को इन्फ्लेट नहीं करना, बस रियल जो मेथड है इसको यूज़ करके मैं डिस्काउंट करके अपना आंसर निकाल दूंगा, ठीक है। दूसरा, अगर मुझे मैं मनी मेथड यूज़ करता हूँ तो मनी मेथड यूज़ करके मुझे इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन मुझे यहाँ करनी पड़ेगी। पहले मैं जो भी अमाउंट है उसको इन्फ्लेट करूंगा, इन्फ्लेट करने के बाद देन उसको डिस्काउंट करूंगा एट इलेवन परसेंट। तो टेक्निकली मैंने क्या किया, पहले हर चीज़ को फाइव पॉइंट सेवन परसेंट से इन्फ्लेट करी और उसके बाद मैंने इलेवन परसेंट से डिस्काउंट करा, तब भी मेरा दोनों साइड से आंसर सेम आएगा। तो या तो मैं रियल रिटर्न देखूं अपना या फिर मैं यहाँ से देखूं। टेक्निकली जो हम देखते हैं वो हमेशा हम देखते हैं अपना रियल रिटर्न, हम हमेशा देखते हैं अपना रियल रिटर्न के रियल में मुझे कितना रिटर्न प्रोजेक्ट से आ रहा है। तो या तो सीधा सीधा रियल रिटर्न से मैं आंसर निकाल दूं या फिर मैं नॉम, अ, मनी मेथड से आंसर निकालूं मनी वाले से, लेकिन इसमें मुझे हर चीज़ को इन्फ्लेट करना पड़ेगा। अब एक काम करते हैं, तुम्हारा ज़्यादा टाइम ना लेते हुए इसका एक क्वेश्चन करते हैं और क्वेश्चन मैं तुम्हें स्प्रेडशीट में कराता हूं ताकि यहां से तुम देखो इसका क्वेश्चन और तुम्हें चीज़ें अच्छे से समझ आए।
सबसे पहले हमें गाइस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? Storm company is evaluating a project X which requires an initial investment of 50,000, okay, expected the net cash flow for the year at today's price, मतलब करंट प्राइस, मतलब इस पे इन्फ्लेशन नहीं करी हुई, हमें इन्फ्लेशन, हमें इन्फ्लेशन करनी पड़ेगी। However, these are expected to rise by 5.5% per year, so this is inflation यानी H. Because of inflation, the today's money cost of capital is 15, तो money cost of capital हमें दी हुई है 15%, this is I. ठीक है, तो हमें एक यहाँ पे आर निकालना है। अगर हम मनी कैश फ्लो से आंसर निकालना चाहते हैं तो, तो आर की ज़रूरत ही नहीं है। तो पहले तुम यहाँ पे देखो मैं मनी कैश फ्लो से कैसे इसका जल्दी जल्दी आंसर निकालता हूँ, बहुत ध्यान से देखना गाइस। मैंने क्या किया, हमें कितने ईयर है, 50,000 इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, तो 0 ईयर, 0 1 2 3 4, ठीक है, एक सेकंड गाइस मैं इसको यहाँ लिखता हूँ, हाँ 0 1 2 3 4। तो पहले साल इनिशियली मुझे इन्वेस्ट करने हैं 50, तो माइनस 50,000, फिर मुझे आ रहे हैं 20 20 20 20, सो 20, इसको मैं सिंपल शॉर्टकट तरीका कॉपी यहाँ पे paste, control C control V. अब तक तो तुम सबको ये चीज़ रट चुकी होगी, कितनी बार मैं करा चुका हूँ, है ना, ठीक है। अरे क्या हो गया, कोई बात नहीं, ठीक है। इसके बाद अब मुझे, मैं करता हूँ यहाँ पे इन्फ्लेशन, मुझे करनी है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन रेट कितना दिया हुआ है मुझे, इन्फ्लेशन इज 5.5%। तो ध्यान से देखना गाइस, पहले साल इन्फ्लेशन जैसे पीवी फैक्टर होता है हमारा, वो भी हमारा सेम ही होता है। तो यहाँ पे मेरा पहले मैं करूँगा 1, देखो गाइस जैसे हमारा प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर होता है ना, वैसे ही मैं करूँगा इन्फ्लेशन वाला पार्ट। हाँ guys, so what I was saying कि जैसे मैं प्रेजेंट वैल्यू में निकालता था, प्रेजेंट वैल्यू में यहाँ पे मैं क्या करता था फिगर को, एक सेकेंड गाइस, यहाँ मैं क्या करता था 1 डिवाइडेड बाय 1.10 प्रेजेंट वैल्यू के लिए, यहाँ मैं क्या कर दूंगा 1 इंटू इन्फ्लेशन है 5.5, दैट मीन्स 1.055, ठीक है ना। अगर 1 प्लस रेट 0.055 तो 1.055 आ जाएगा, वो मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा और उसके बाद हर एक कॉलम में इसी को कॉपी पेस्ट। देखो मैंने क्या किया यहाँ पे, दोबारा से देखना, formula is equal to this into 1.055, ठीक है, ये इन्फ्लेशन आ गया मेरा। अब मुझे कुछ नहीं करना है, इसको करना है कॉपी और यहाँ मैं नीचे कर दूंगा इन सब में पेस्ट। क्यों? अब यहाँ पे फॉर्मूला क्या लगा गाइस, यहाँ फॉर्मूला लगा इस पे इंटू 1.055, एक तरह से 1.055 इंटू 2 हो चुका है ये वाला, और यहाँ पे भी, और फिर यहाँ पे दो बार लग चुका है, तीन बार, यहाँ चार बार। तो सिंपल एक्सेल का शॉर्टकट हम इस तरह से अपना आंसर निकालेंगे, ठीक है। वहाँ पे डिवाइड करते थे प्रेजेंट वैल्यू के लिए, वो भी इसमें हमें करना पड़ेगा, यहाँ मल्टीप्लाई।
अब उसके बाद मैं थोड़ा सा इसको इधर करता हूँ, ये थोड़ा छोटा करता हूँ, चलो कोई बात नहीं। <clears throat> हाँ, अब मैंने निकाल दिया इन्फ्लेटेड वैल्यू, वो भी is equal to this into this, control C control V, अरे कंट्रोल सी कंट्रोल वी, ठीक है, इसको हटा दो, ये ऊपर आएगा। और ये तो इसका जो फॉर्मूला है इसको मैं ऊपर भी पेस्ट कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ तो वैल्यू यही रहेगी ना, दिस इंटू दिस हमारा माइनस फिफ्टी थाउजेंड। अब आएगा मेरा present value factor, present value factor जो यहाँ पे है मेरा वो आएगा एट द रेट फिफ्टीन परसेंट, क्योंकि हम मनी कॉस्ट ऑफ कैपिटल से कर रहे हैं। तो पहला वन, दूसरा is equal to this divided by one point one five, this divide by one point one five, यही करेंगे गाइस, एंटर। इसको किया कंट्रोल सी कॉपी, यहाँ पे करा कंट्रोल वी पेस्ट। अब हम निकालेंगे प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू मैंने कैसे निकाली, is equal to this figure inflated figure into present value. तो जो इन्फ्लेटेड फिगर्स थी मेरी, इन्फ्लेटेड फिगर्स को मल्टीप्लाई करा मैंने प्रेजेंट वैल्यू से, तो control C copy control V paste, और यहाँ पे आ जाएगा is equal to N P V, oh sorry sum आता है, मैं क्या कर रहा हूँ, सम ब्रैकेट स्टार्ट, इन सब का total bracket close enter. So that means one four seven eight seven इतना मुझे रिटर्न यहाँ से आएगा, one four seven eight seven. So that means ये मेरा प्रोजेक्ट फीजिबल है, मुझे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। ये मेरा मेथड था मनी कैश फ्लो का, जहाँ सबसे पहले मैंने क्या किया गाइस, सबसे पहले मैंने जो भी ईयर्स थे इन फिगर्स को मैंने इन्फ्लेट करा, इन्फ्लेट करके ये फिगर्स आई। इन्फ्लेट करने के बाद देन मैंने मनी रेट वाला जो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर था फिफ्टीन परसेंट वो दिखाया। तो इन्फ्लेट मैंने करा कितने से, फाइव पॉइंट फाइव परसेंट से। उसके बाद मैंने प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर निकाला, वो निकाल के प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई करके अपना नेट प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया। तो एक दो तीन बार इस क्वेश्चन को देखना, कैलकुलेटर पे भी करोगे तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मैंने सीधा सीधा एक्सेल में कर दिया क्योंकि हमें कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, एक्सेल अपने आप ही वो कर लेता है। ठीक है, सो इन्फ्लेशन करी, वैल्यू बढ़ाई, देन मैंने माइनस करा फिफ्टीन परसेंट से। दूसरा मेथड मेरा है, मैं पहले इसको कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि ये तो सेम ही रहेगा। कंट्रोल सी कॉपी, नीचे गया, कंट्रोल वी पेस्ट। अब देखो दूसरा मेरा मेथड है, मुझे यहाँ पे अगर डिस्काउंटिंग रियल कैश फ्लो से निकालना है तो उसके लिए सबसे मेरे को रियल रेट निकालना पड़ेगा। तो वन प्लस आई इज़ फिफ्टीन, तो that means one point one five Is equal to one plus R, ये हमें निकालना है, into one point zero five five, यही है। तो one point one five divide by one point zero five five, ये आता है वन पॉइंट ज़ीरो नाइन, ये मेरा आता है one point zero nine zero zero, इसमें से माइनस कर दिया वन, तो zero point zero nine zero zero और नाइन परसेंट। जब मैंने इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया नाइन परसेंट मेरा आ गया रियल कैश फ्लो। अब यहाँ पे मैं इसको क्या करूँगा, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लिख दूंगा, प्रेजेंट वैल्यू एट नाइन परसेंट। तो प्रेजेंट वैल्यू नाइन परसेंट पहले साल की वन, अगले साल की प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है तो डिवाइड करेंगे this divided by one point zero nine, enter, इसको किया कॉपी, नीचे सब में पेस्ट, फिर उसके बाद यहाँ पे is equal to this into this, control C copy, यहाँ सब में पेस्ट, और यहाँ पे is equal to sum bracket start bracket close enter. देखो one point seven nine four point three nine eight, one point seven eight seven. तो देखा जाए बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा ही डिफरेंस है, क्योंकि हमारा थोड़ी सी कैलकुलेशन में जैसे इसमें पॉइंट्स जो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन है, ये zero point zero nine zero zero four seven three ऐसा कुछ करके है, तो इसीलिए बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है which is more और लेस इक्वल। तो यहाँ पे अब इक्वल क्यों आया, पहले हमने फाइव परसेंट से इन्फ्लेट किया, देन हमने फाइव परसेंट वाली प्रेजेंट वैल्यू से माइनस कर दिया। यहाँ हमने सीधा सीधा नेट एट जो हमारा नाइन आ रहा था उसे कर दिया अपना आंसर। ठीक है ना गाइस, समझ आया? तो इसीलिए इन दोनों से हमारा जो आंसर है वो हमेशा सेम आता है। क्लियर है गाइस? चलो अब हम करते हैं ये वाला क्वेश्चन, एक लास्ट क्वेश्चन आज का। वीडियो में थोड़ी छोटी बनाऊंगा क्योंकि जो मैंने कराया तुम्हें पहले इसको अच्छे से समझना पड़ेगा। देन नेक्स्ट वीडियो में हम, मैं बताऊंगा जनरल और स्पेसिफिक इन्फ्लेशन रेट्स, और इस चैप्टर को मोस्ट लाइकली नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको कवर कर दूंगा, कुछ ज़्यादा इसमें बचा नहीं है। हम्म, हाँ, कुछ ज़्यादा इसमें नहीं है, नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर कवर हो जाएगा। चलो test understanding four. A project has the following cash flow before allowing inflation, that is they are stated as T zero values. तो पहले साल में इतनी इन्वेस्टमेंट है, अगले साल ये रिटर्न, ये रिटर्न, ये रिटर्न। हमें दिया हुआ है money discount rate fifteen, that means money rate हमें इतना दिया हुआ है, इन्फ्लेशन हमें इतनी दी हुई है, तो यहाँ पे भी हमें आर निकालना पड़ेगा। तो गाइज ये एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है, सिर्फ होगा क्या, यहाँ पे हमारी फिगर्स चेंज हो जाएंगी। जैसे यहाँ पे फिगर्स ट्वेंटी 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 है ना, तो ये फिगर्स चेंज हो जाएंगी and complete question is the same जैसा हमने पहले करा है। ठीक है, एक काम करो, टेक योर टाइम, अच्छे से समझो जितना मैंने बताया, इसको अच्छे से समझो। इन्फ्लेशन हो गया, मनी रेट ऑफ रिटर्न हो गया, इस चैप्टर की जितनी भी थ्योरी है, थ्योरी एक बार उसको थॉरली पढ़ो। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर को मैं कंप्लीट करा दूंगा, कुछ बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है आगे बढ़ने से पहले।
ठीक है, चलो bye guys, take care and have a great time. अच्छा हाँ, ये क्वेश्चन तुम्हारा होमवर्क है। <laughs>